नमस्कार में उ्षिकास्रया और आप देखें जीन भारत जैसा हमने आपको कल बताया था विशाल चौतरी लापता है 15 दिनों से कोई खोज कबर नहीं है, एडी लेकिन उनको छोड़ने के फिराक में बिलकूल नहीं है उनके एक महिला करमचारी ऑफिशल जो करमचारी है उनको बुला के अंदर फिलाल पूस्ता चल रही है जिया इसके साथ ये उनसे पूछा जा रहा है कि विशाल चाउधरी पैसे कहा से लाता था कैसे वैवसाई करता था मनी लॉंडरिंग में उनका क्या हात है कौन-कौन उनस साथ पाटी करते थे ये बहुत करीबी जानकारी जो है जो नॉर्मल जानकारी है कि पाटी में कौन को शामिल होता था इस तरह की जानकारी वो महिला करमचारी संदर ले रहे है देखना दिल्चस्प होगा क्या बात निकल के सामने आती है दूसरा अब्डेट ये है कि करोड रुपे क्या है इसका लेखा जोगा क्या है इसका सोर्स क्या है ये सारी बातों को लेकर पल्स होस्पिटर तीन जलती कैसे खड़ा हो गया ये सारे सवाल जो एक तरह से बंबाड किये जा रहे है अब शेक जापे जिसमें वो थोड़ा से घबराए हुए नजर आते है पर कई सारे सवाल का जवाब जो है मैं वो चुपपी साध ले रहे है लेकिन ये चुपपी जो है वो एड़ी वालों को रास्त नहीं आ रही है और वो हर दिन एक ही सवाल-पुछने के लिए अभिशेक जया को बुला रहे है अभिशेक जा के तरफ से यह सूत्रों के होले स है जैसा हमने आपको कल बताया थे यह भी कि रिशिकेश पांडे नए उपनिदेशक होंगे एडी के लेकिन रिशिकेश पांडे के आने से सुबोध कुमार इससे पहले जो थे उनका तबादला हुआ है तो सवाल खड़ा इसे सर्यू रहे जो है विदायक उन्होंने भी सवाल खड़ा किया है कि आखिर सुबोध कुमार को क्यों हटाये गया आपको बता दे सुबोध कुमार बहुत ही स्टेट तर्रार ओफिसर थे यही वही है जिन्होंने पूझा सिंगल उसी है सुबन कुमार को फॉरां गिरफ तार किया और इसके साथ ही आप जो बंगला देख रह उनके खिलाफ जमा किये थे कि पूरे 500 करोड की संपती जप्त की थी उन्होंने एनो सिक्ता की और यह बंगला भी जप्त किया था जिसे आज एडी का रहाले यानि एडी का ओफिस बना दिया गया है यह बंगला की कीमत लगभग साड़े 300 करोड बताई जा रही है फिलास अ पाटिहार से और साहिब गंज के बीच में जो गंगा नदी है उनके बीच जहाजे चलती है उनकी उनका जो टेंडर है वो शामला सरकार के पास है तो होता है खनन जो अवैत खनन और अवैत चिप्स बंगला देश भीजा जाता था कहा जाता है कि इसी रूट में गंगा सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले